साथियों नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे द्वारा आधुनिक कलाकार से संबंधित वीडियो उपलब्ध कराए जा रहे हैं। तो साथियों सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक अवश्य कर दें, ताकि इसी प्रकार के वीडियो जब हम बनाएं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी के पास पहुंच सके। चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्षितीद्रनाथ मजूमदार। चलिए तो पहला पॉइंट जैसा कि आप सभी को दिखाई पड़ रहा है, लिखा है जन्म। तो इनका देख लेते हैं जन्म। तो जन्म से दो क्वेश्चन बनने वाले हैं, एक तो या इनका जन्म कब हुआ और कहाँ हुआ। तो इनका जन्म इकतीस जुलाई अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में मुर्शिदाबाद के निमिटिया गांव में हुआ। तो इनका जन्म इकतीस जुलाई अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में मुर्शिदाबाद के निमिटिया गांव में हुआ। चलिए अगला पॉइंट है इनकी मृत्यु। तो इनकी मृत्यु कब हुई, इससे भी दो क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो इनकी मृत्यु 9 फरवरी 1975 ईस्वी में कहाँ हुई, इलाहाबाद में। Very important. इनके पिता का नाम क्या था, तो इनके पिता का नाम केदारनाथ मजूमदार था। अगला पॉइंट है ये किस धर्म से संबंधित थे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये वैष्णव धर्म से संबंधित थे। अगला पॉइंट है इनकी उपाधि। तो इनको उपाधि चैतन्य सिद्ध कलाकार की मिली थी और देने वाले अवनींद्रनाथ थे, यानी इनको चैतन्य सिद्ध कलाकार अवनींद्रनाथ ने कहा। चलिए अगला पॉइंट है इनके प्रमुख चित्र। तो इनका प्रमुख चित्र है अभिसारिका, यमुना, लक्ष्मी, पालित मृग, मनसा देवी। तो वेरी इंपॉर्टेंट, इनके सभी जो चित्र हैं वेरी इंपॉर्टेंट हैं, कई बार परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। अगला पॉइंट है इनका प्रसिद्ध चित्र, जो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध चित्र इनका है वह है बालक ध्रुव की तपस्या। इन्होंने बालक ध्रुव को तपस्या करते हुए चित्रित किया है, या इनका सबसे महत्वपूर्ण चित्र है। अगला पॉइंट है चित्रांकन पद्धति। इनके चित्रांकन की पद्धति कौन सी है, वास एवं टेम्पेरा पद्धति। अगला पॉइंट है इनके प्रिय रंग। तो इनके जो सबसे प्रिय रंग हैं हल्का पीला, हरा, लाल और गेरुआ है। ये चार कलर इनके सबसे प्रिय कलर हैं। अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट है इनका विषय। तो इनका विषय क्या रहा है, तो इनका विषय रहा है राधा कृष्ण और चैतन्य।
चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट दिया गया है, ये प्रधानाचार्य बने तो किस विद्यालय के प्रधानाचार्य बने? तो ये Indian Society of Oriental Arts के प्रधानाचार्य बने। अगला पॉइंट है, अध्यक्ष बने तो ये अध्यक्ष कहाँ के और कब बने? वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय के कला विभाग के 1942 ईस्वी में अध्यक्ष बनाए गए। अगला पॉइंट है, ध्रुव की तपस्या चित्र किसने खरीदा? वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इनका ध्रुव की तपस्या करता हुआ चित्र किसने खरीदा? तो एक अंग्रेज ने खरीदा। कितने रुपए में खरीदा? तो एक सौ सॉरी अस्सी रुपए में खरीदा। तो आज का वीडियो हमारा यहीं पर समाप्त हुआ। तो साथियों, हमारे वीडियो को आप सभी लाइक अवश्य कर दें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि इसी प्रकार के सभी वीडियो उपलब्ध कराए जाएंगे। कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें, कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें अगर पानी है तो हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। चलिए फिर मिलते हैं इसी प्रकार के अन्य कलाकार के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।